Hello everyone, welcome to NET JRF with Aditi. मैं अदिति आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो बना रही हूँ और ये जो वीडियो है ये रिलेटेड है आप लोगों की एग्जाम डेट से रिलेटेड। आपको अगर याद हो तो इस चैनल पर जो सबसे अभी uh, सबसे ज्यादा व्यूड अगर एक वीडियो है तो वो है आप लोगों का कि इज इट अ प्लेसिबो। मैंने आप लोगों से पूछा भी था कि आप लोगों के क्या विचार है इसके बारे में कि एग्जामिनेशन जो है वो जून में होगा कि नहीं होने वाला है, क्योंकि एग्जाम की कोई डेट नहीं आई है, ये पहली बार हुआ है। तो इसी को लेकर आज मैं थोड़ा बहुत डिस्कशन करने वाली हूँ। तीन इंपॉर्टेंट बातें भी यहाँ पर आप लोगों से डिस्कस करूंगी। तो चलिए वीडियो के अंदर हम लोग चलते हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए पेपर वन और पेपर टू कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड बहुत सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो मैं यहाँ पर लेके आती हूँ। चलिए गाइस, बात करते हैं तीन इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पर। मुझे पता है कि बहुत जगह मैं जिस भी क्लास में जाती हूँ वहां पर यूट्यूब पे आप कोई भी वीडियो देखिए, ugc NET से रिलेटेड अभी मोस्ट सर्च्ड वीडियो यही है कि क्या वाकई में जून में एग्जाम होगा या नहीं होगा। यानी एक मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट है जो चाहते हैं कि जून में एग्जामिनेशन नहीं हो। बट मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि आप सभी लोग बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, या बाकी सभी जगह वीडियोज में या क्लासेस में सब जगह जो आप लोग बातें सुन रहे हो कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है उसके लिए सिर्फ बीस दिन दिए गए फॉर्म भरने के लिए, तीन दिन करेक्शन विंडो के लिए दिए गए, ये किया गया वो किया गया, बिल्कुल सही बात है। मैं आप सभी लोगों के साथ हूँ, सभी स्टूडेंट्स के साथ हूँ, मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, सब लोग ठीक बोल रहे हैं। बट मुझे एक बात बताइएगा, nta जो है वो हम सबसे बेहतर जानता है और शायद इसलिए वो एक ऑर्गेनाइजेशन है, उनके काम करने का एक पैटर्न है, एक तरीका है जिसे वो फॉलो करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं दो हज़ार जो इक्कीस वाला अटेम्प्ट हुआ था उसमें nta को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। इंटरफेस के इशू हुए थे, आप लोगों के जो सेंटर्स है वो बहुत दूर दूर दिए गए थे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है जो nta की तरफ से फेस ऑन की गई थी। और इन सभी चीजों को लेकर nta ने ये डिसीजन लिया कि इसे इंप्रूव किया जाएगा और वो दिख भी रहा है कि एग्जाम सेंटर्स आपके इंक्रीज कर दिए गए हैं, इंटरफेस इश्यूज को सॉल्व करने के लिए भी बहुत सारी टेक्निकलिटीज है जिस पर ध्यान दिया जा रहा है। इस तरीके की बहुत सारी बातें हैं जो nta ने ऑलरेडी अपने नोटिस में बार बार बताई है। साथ ही साथ जगदीश सर ने जैसे ही ट्वीट किया कि आप लोगों का एग्जामिनेशन जून में होगा, और जैसे जैसे अप्रैल एंड हो रहा था आप लोगों का फाइनल नोटिफिकेशन भी आउट हो गया। वो अलग बात है कि अभी तक भी आपकी एग्जाम डेट सामने नहीं आई और वो एक बहुत ही प्लेसिबो वाला चीज ही है जो nta कर रहा है। ऑल्दो मुझे नहीं लगता कि ये एक प्लेसिबो है कंप्लीटली, बट हाँ एक्चुअली में nta भी ऐसा लग रहा है कि टाइम बाय कर रहा है। वो ऐसे कर रहा है कि जब तक एग्जामिनेशन डेट हम लोग फिक्स नहीं कर लेते, एटलीस्ट स्टूडेंट को बिल्कुल बिजी रखते हैं, उनको एक you know एक प्लेटफॉर्म देते हैं जहां पर वो वाकई फॉर्म फिल कर रहे हैं, ये सारी चीजें कर रहे हैं, सो दैट बार बार ये क्वेश्चन ना अराइज हो कि एग्जाम कब हो रहा है, कब हो रहा है, कब हो रहा है। प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है वो डेफिनेटली आने वाले टाइम पे बहुत ही नियरेस्ट फ्यूचर के अंदर होने वाला है। मैंने यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट बातें बात की। एक तो nta खुद भी एग्जाम डेट्स के साथ कंफर्म नहीं है, इसीलिए उसने एग्जाम डेट्स दी नहीं है। हालांकि उनके ही चेयरमैन है ugc के, जिन्होंने बोल दिया गया है कि जून के सेकंड वीक तक एग्जाम हो जाएंगे।
तो ये दो स्टेटमेंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे लिए तो वही you know एक स्टैंडर्ड स्टेटमेंट है जिसको लेकर हम आगे चलने वाले हैं। मुझे एक बात बताइएगा, मेरे हिसाब से जो मैं आपको बोल रही हूँ ये this is totally my view, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है वो जून के सेकेंड वीक यानी 15 जून तक करवाना बहुत ही डिफिकल्ट काम है। एग्जामिनेशन कितने सारे सेंटर्स देना, इतने सारे एडमिट कार्ड्स देना, एडमिट कार्ड के साथ में यार ये भी देखना होता है कि बच्चे को बहुत डिफिकल्टी होती है एक जगह से दूसरी जगह पे पेपर दे के जाना, मतलब बहुत सारी चीजें हैं जो nta को सोचनी पड़ेगी। तो डेफिनेटली बात तो ऐसी है कि कैसे आप लोग 15 दिन के अंदर, क्योंकि हार्डली अब आप लोगों के पास में you know अगर, अ, एडमिट कार्ड्स भी आ जाते हैं आप लोगों के 20 मई के बाद में हम लोग देख ले तो कुल मिला के आप लोगों के पास में 30 दिन भी पूरे नहीं है, 20 दिन है। तो क्या ये हो सकता है कि फॉर्म फिल करने के तुरंत 20 दिन बाद में या पंद्रह, अ, ये 25 दिन के बाद में एग्जाम हो जाए? ये लगता नहीं है कि पॉसिबल है। बट स्टिल मुझे एक बात बताइएगा, जो मेरा तीसरा और फाइनल कंक्लूजन स्टेटमेंट है कि आप सभी लोगों को क्या लगता है कि मुझे जो लगता है या किसी और यूट्यूबर को जो लगता है, आपके टीचर को जो लगता है, आपको जो लगता है, वो सारी चीजें इस वक्त कंसिडर करना इंपॉर्टेंट है या ये सोचना इंपॉर्टेंट है कि जगदीश, अ, सर का जो ट्वीट है या जो nta चल रहा है या जो यूजीसी चल रहा है वो क्या होने वाला है। हम सभी लोग वहां तो जानते नहीं ना कि अंदर क्या चल रहा है। मेरा आप लोगों से एक सवाल है, what if कि 15 जून को एग्जाम करवा दिया गया तो क्या करोगे आप लोग? मैं ये वीडियो इसलिए नहीं बना रही हूँ कि मुझे लगता है कि इस टॉपिक पर ये होना चाहिए होना चाहिए। मैं यूजुअली इस टॉपिक पर वीडियो बनाती भी नहीं हूँ। जितने लोग मुझे जानते हैं, पिछले दो ढाई साल तीन साल हो गए मुझे इस फील्ड के अंदर, मैं कभी भी रूमर्स पर या रैंडम वीडियोस नहीं बनाती हूँ। हमेशा मेहनत करने की बात करती हूँ और वही चीज़ आपको मेरे, अ, वीडियोज में भी दिखेंगे, मेरे चैनल पर भी दिखेंगे। बट स्टिल आज भी स्टूडेंट या कुछ कम्युनिटी ऐसी है जो ये सोच के बैठी है कि कैसे ना कैसे एग्जाम को पोस्टपोन करवा दिया जाए या क्या एग्जाम पोस्टपोन होगा या नहीं होगा। उस डिलेमा में आप मत रहिए। मैं बोलती हूँ कि क्यों ना हम मान के चले कि 15 जून को ही एग्जाम होगा, तो अपने आप आपके पास टारगेट है और कंसंट्रेशन भी है, आप उसकी तरफ मेहनत कर सकते हो। हाँ, आप कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं ऐसे कैसे, आप तो बोल दिए डेट है ही नहीं, हम कैसे पढ़ाई करें, ये करें वो करें। मैं आपको यहाँ पर कोई मोटिवेशनल इंस्पिरेशनल देने के लिए नहीं आई हूँ, मैं बस आपको एक फैक्ट बता रही हूँ कि जगदीश सर ने नोटिफिकेशन के लिए ट्वीट किया था, नोटिफिकेशन 30 अप्रैल को आ गया। What if 1% अगर ऐसा चांस है कि एग्जाम हो गया तो आप क्या करने वाले हो? तो इसीलिए बेहतर ऑप्शन ये है कि आप लोग 15 जून को अपनी फाइनल डेट मानो और उसी के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करते चलो। आप लोगों का जो एग्जाम है जून या जुलाई कभी भी हो, एग्जाम में तो आप लोगों को पता है ना कि क्या करना है, कैसे पढ़ना है, कैसे क्वालिफाइंग नंबर लेके आना है। क्यों ना हम उन्हीं चीजों पे कॉन्सेंट्रेट करें जैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ कि एग्जाम डेट को लेकर बहुत ज्यादा हवा बना हुआ है, तो जून में होगा, जुलाई में होगा कि कब होगा, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है या ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या करना चाहिए अगले, अगले 20-25 दिन 30 दिन आपको क्या करना चाहिए। मेरे हिसाब से आपको उसे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। और बाकी जो बची हुई चीज मैंने आप लोगों को बताई कि जो आप लोगों का एग्जामिनेशन है वो बिल्कुल उसी तरीके से होने वाला है जैसा nta अभी तक करवाता आया है। बट पिछले साल के इतने क्रिटिसिज्म के बाद में nta भी कुछ ना कुछ सोच रहा है और इसीलिए वो इतना समय ले रहा है। सीयूईटी का exam पोस्टपोन हो गया है तो ये भी पोस्टपोन होगा, वो भी होगा, ये भी होगा, ये सारे हम सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं। आप और मैं बैठ के यहाँ सिर्फ अनुमान लगा रहे हैं, डिसीजन तो एक ही अथॉरिटी लेगा। और मैं कह रही हूँ कि अगर उन्होंने बोला है कि June के सेकेंड वीक, तो क्या पता हो जाए। मुझे भी ऐसा लगता है देखो पर्सनली कि हाँ एक परसेंट ही चांस है कि हो जाए, बट वो एक परसेंट अगर ट्रू हो गया तो हम क्या करेंगे। बस इसी के साथ में वीडियो को एंड करना चाहती हूँ। मेरा मोटिव आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ इस तरफ मोटिवेट करना है कि प्रिपरेशन को कॉन्सेंट्रेशन के अंदर लीजिए और उसी पर काम करिए। Thank you so much. अगर आप लोगों को लगा कि मैंने कुछ जेन्युइन बातें आप लोगों के सामने रखी हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर करना, सो that उन सभी स्टूडेंट्स तक हम लोग पहुंच सके जो भी शायद डिलेमा में होंगे। Okay guys, bye bye, take care.